नमस्कार आपका स्वागत है एश्यानीज इंडिया में आपके साथ मैं पून हूँ नए हीट एंड रन कानून के विरोध में सोमवार को देश के आठ राज्यों मद्यप्यदेश, राजिस्थान, बिहार, शत्तिसगर, यूपी, उत्राखन, पंजाब और गुजरात में बस और ट्रक ट्राइवर हर्ताल पर है भारत की नया सहीता 2023 में हुए सर्जोधन के बाद हीट एंड रन के मामले में दोशी ड्राइवर पर साथ लाग रुपे तक का जुर्माना और दस साल तक कैद का प्रावधान है मद्य प्रदेश की भोपाल, इंदोर, गौालिय, जबलपूर समित अन्य शहरों में बसे नहीं चल रही है राजिस्तान में आदे दिन तक प्राइवेट गाणिया नहीं चलाई गई 36 गड के बिलासपूर में ट्रक ड्राइवरों ने सड़क पर वहान खड़े का टाइरों में आग लगा थी बिहार की राज़दानी बटना समित प्रदेश के कई जीलों में प्रदशन हो रहा है वही उत्राकन पंजाब और यूपी में भी ट्रक ड्राइवर ने चक्का जाम किया औल इंडिया मोटर ट्रांसपर्ट कॉंग्रिस ने हिट अन रन कानून को सक्त बनाने का विरोध किया है संगठन के आहान पर ही चक्का जाम और हरताल शुरू हुई है AIMTC की अगली बैटक 10 जनवरी को होगी इसमें फैसला लिया जाएगा कि अगर सरकार उनकी मांगे नहीं मानती तो किस तरह से सरकार के सामने अपना पक्ष रखा जाए AIMTC के अध्यक्ष अमरतमदान ने कहा कि हिट एंडरन कानून के पीछे सरकार का इरादा अच्छा है लेकिन प्रस्तावित कानून में कई खामिया है इन पर दोबारा सोचने की जरुवत है उन्होंने कहा कि देश की अत्यविवस्ता में सबसे बड़ा योगदान परिवन शेत्र और ट्रक चालोकों का है भारत इस समय वान चालोकों की कमी से जूच रहा है लेकिन सरकार का इस और कोई ध्यान नहीं है ऐसे में दस साल की सजा के प्रावधान के बाद अप ट्रक ड्राइवर नोकली चोड़ने को मजबूर हो गए है इसी के साथ बने रहे हैं इस और जिंजा के साथ